हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में फायल सेरिंग काम नहीं कर रहे तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए शुरू करते हैं आपको क्या करने सच पर किलिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना यहां पर सच कर लिए विंडो फीचर इस तरह से सच कर लिजएगा सच करते हैं यहां पर आपको क्लिक कर देना किलिक करते हैं इस तरह से व तो यहाँ पे plus का निसान होगा यहाँ पर आपको click करना है click करने के बाद इस तरह से list open हो जाएगा अब आपको क्या करना है यहाँ पर आपको second option देखी जाएगा smb 1.0 cif client इसको आपको यहाँ पर tick mark कर देना है इस तरह से इसको tick mark कर दिजाएगा इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर OK पर किलिक करते हैं इस तरह से यह feature enable होना शुरू हो जाएगा आपको कुछ नहीं करना है बस यहाँ पर कुछ second wait करना है इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा आप आपको क्या कहना यहाँ पर रिये स्टार्ट नौ के उपर आपको किलिक कर देना है किलिक करते ही इस तरह से ये रिये स्टार्ट होना सुरू हो जाएगा रिये स्टार्ट होने के बाद आप चेक कर लिजाएगा आपका प्राव्राम सॉल्व हो जाएगा यादि फिर भी आपका प्राव्राम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है कंट्रॉल पैनल ऑपे करने के लिए आपको क्या करना या तो आपके केस में डे 리cent ॉप के आपके कलिक करलेक आ या क्रेंसे जाएगा इस तरह से दिखना होजाएगा इसके पाद आपको क्या करना यहां पर डिख जाएगा नेट वर कने इंटरनेट इसके ओपर आपको कईक कर देने के इस तरह से यहाँ पर आपको ke-देना आपको क्या के कर देना किलिक कर देना किलिक खरते हैं इस तरह से वीन्टेर हो जाएगा. इसके बाद यहाँ पर आपको तीन ओप्सन दिख जाएगा प्राइवेट, गेस्ट, ओल नेटवर्क यदि आप प्राइवेट के लिए करना चाहते तो यहाँ पर किलिक करना है इसके बाद यहाँ से आप चेक कर लिजेगा Turn on network discovery on है या नहीं यदि यह tick mark नहीं होगा तो इसको tick mark कर देना है ऐसी ही आपको क्या करना है यहाँ पे चेक कर लेना है यह turn on है या नहीं यदि off होगा तो इसको भी आप on कर लिजेगा इसके बाद यहाँ पे आप save पे किलिक करके बाहर आ सकते हैं यदि आप guest के लिए करना चाहते हैं यहाँ पे भी आपको same करना है यदि all network के लिए करना चाहते हैं यहाँ से भी all network के लिए कर सकते हैं यदि आपको password off करना होगा तो यहाँ से password off कर सकते हैं यदि on करना है तो on कर सकते हैं तो यहां पे भी आपको यह सेम सेटिंग मिलेगा यानि सेरिंग आउन कर देने हैं इसके बाद यहां पर आपको से पे क्लिक करके इस विंडो को यहां से क्लूज कर देने हैं अब आपको क्या करने हैं सर्च पे क्लिक करने के बाद यहां पर आपको टैप कर देने हैं services type करती है यहाँ पर आपको First option दिखे जाएगा इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है तरह से services open हो जाएगा इसुथके बाद यहाँ पर आपको सर्च करने है फंसन डिसकब्री यहाँ पर आप करके यहां पर आपको दिखी जएगा यहां पर आपको सर्च कर लेना है इस तरह से आपको डबल खल Star इस तरह से window open हो जाएगा Iसके बाद आपको क्या करना यहाँ पर starter type के आगे manual होगा तो यहाँ पर click करके आपको automatic selectからने है इसके बाद यहाँ पर startART हो जाएगा यहाँ पर running लिखा हुआ आ जाएगा इसके बाद आपको क्या करना यहाँ पर apply per click करना है manual होगा तो यहां पर automatic कर देने इसके बाद यहां पर आपको start पर click कर देने start पर click करने के बाद यह running हो जाएगा इसके बाद यहां पर आपको apply पर click करने इसके बाद यहां पर आपको ok पर click कर देने अब आपको क्या करना है यहां पर S.Codron करने, S.Codron करने के बाद आपको यहां पर साँक कर लेने, S.S.D.P, यहां पर आप साँक कर लेजए है, S.S.D.P, यहां पर आपको दिख जाएगा, S.S.D.P Discovery, यहां पर आपको दिख रहे, इस तरह से आपके कीस में भी मिल जाएगा, इसके उपर आपको double click करना है, double click करने के बाद यह window open हो जाएगा, यहाँ पर भी starter tap में manual होगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर automatic select कर दिने, इसके बाद यहाँ पर start पर click कर दिने, start पर click करते हैं, इस तरह से running हो जाएगा, इसके बाद यहाँ पर apply पे किलिक करने है अब आपको यहाँ पे से क्लोज कर दिना है क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है सिस्टम को फिर से रिये स्टार्ट कर लेना है रिये स्टार्ट होने के बाद आप चेक कर लिजेगा आपका जो प्रॉलम था वो प्रॉलम सॉल्व हो जाएगा और प्लीज गैस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें थैंक यू